गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम हिंदी में पाठ छह आ से औ तक की मात्रा वाले शब्द का रिवीजन करेंगे। आ से औ तक की मात्रा वाले शब्द में हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? आ की मात्रा वाले शब्द। बच्चों, ये जो मात्रा दी हुई है वो आ की मात्रा है। हम आज इसी आ की मात्रा वाले शब्दों का रिवीजन करेंगे। बच्चों, मैंने आपको पहले भी आ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ना और लिखना सिखाया है। चलिए आज हम फिर से आ की मात्रा वाले शब्द का रिवीजन करते हैं। रमा, टमाटर, ला। बच्चों, आ की मात्रा किसी भी अक्षर के पीछे लगती है। देखो बच्चों, रमा के म में जो मात्रा लगी है वो आ की मात्रा है और ये म के पीछे लगी है। इसी प्रकार टमाटर के म में भी जो आ, जो मात्रा लगी है वो आ की मात्रा है और ये भी म के पीछे लगी है। इसी प्रकार देखो बच्चों, ल में भी मात्रा आ की मात्रा लगी है और वो ल के पीछे लगी है। तो चलिए बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। देखो, पढ़ो और समझो। बच्चों, यहाँ पर जो चित्र दिए हुए हैं उसे हम देखेंगे, पढ़ेंगे, फिर समझेंगे। बच्चों, ये पहला चित्र किसका है? कार का। चलिए बच्चों देखते हैं कार कैसे लिखते हैं। क, क में आ की मात्रा का, र, क्या हुआ बच्चों? कार। चलिए बच्चों देखते हैं ये दूसरा चित्र किसका है? गाय का। गाय कैसे लिखते हैं बच्चों? चलिए देखते हैं। ग, गा में आ की मात्रा गा, य, गाय। अब देखते हैं बच्चों तीसरा चित्र। ये तीसरा चित्र किसका है बच्चों? राजा का। चलिए बच्चों देखते हैं राजा कैसे लिखते हैं। र, रा में आ की मात्रा रा, ज, जा में आ की मात्रा जा, राजा। चलिए बच्चों अब हम आगे पढ़ते हैं आ की मात्रा वाले शब्दों को। कान, खाना, नाक, माला, अनार, चावल, मकान, पालक, टमाटर, पाठशाला। पढ़ो और सुनाओ। चलिए पढ़ते हैं। रमा टमाटर ला, टमाटर उधर रख, आहा आहा, लाल लाल टमाटर, राजा गाजर और टमाटर खा, राधा अब पाठशाला जा, रमा तबला बजा, हरा गमला इधर रख, राधा माला पहन।
बच्चों, अब हम अ की मात्रा का अभ्यास करेंगे। मौखिक मौखिक का अर्थ होता है बच्चों मुंह से बोलकर पढ़ना। तो चलिए पढ़ते हैं, सही उच्चारण करो। माता, चावल, गाजर, पालक, समाचार, टमाटर। लिखित लिखित का अर्थ होता है बच्चों लिखना। तो चलिए बच्चों, जो प्रश्न पुस्तक में दिए हुए हैं उसे हम लिखते हैं। प्रश्न पहला, चित्रों के नाम पर गोला बनाओ। बच्चों यहाँ पर चित्र दिए हुए हैं, यहाँ पर तीन नाम दिए हुए हैं। जो नाम इस चित्र के हैं उसी पर हमें गोला बनाना है। बच्चों ये चित्र किसका है? गाजर का है। यहाँ पे कौन कौन से नाम दिए हैं बच्चों, चलिए देखते हैं। कान, गाजर, नाक। चित्र किसका है बच्चों? गाजर का, इसीलिए हमने गाजर पर गोला बनाया। अब देखते हैं बच्चों ये दूसरा चित्र किसका है? तबला का। यहाँ पर भी तीन नाम दिए हुए बच्चों, चलिए देखते हैं। हाथ, माला, तबला। तो बच्चों ये चित्र किसका है? तबला का, इसीलिए हमने तबला पर गोला बनाया। अब देखते हैं प्रश्न दूसरा, आ की मात्रा लगाकर शब्द पूरे करो। बच्चों ये जो मात्रा दी हुई है वो आ की मात्रा है। इस आ की मात्रा को हमें दिए गए खाली स्थान पर लगाना है और शब्दों को पूरा करना है। देखिए बच्चों, जहां जहां खाली स्थान दिया हुआ था वहां मैंने आ की मात्रा को लगाया। अब चलिए बच्चों देखते हैं आ की मात्रा को लगाने से कौन कौन से शब्द बने। छाता, कार, अनार, गमला, मकान, चलना। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न तीसरा, अक्षरों को मिलाकर लिखो। बच्चों यहाँ पर अक्षर और मात्राएं दी हुई हैं, उसे मिलाकर के हमें नीचे लिखना है। देखो बच्चों यहाँ पे त दिया तो त को लिखा, फिर आ की मात्रा दी हुई है तो आ की मात्रा को लिखा, फिर ला दिया हुआ है तो ल को लिखा, फिर आ की मात्रा दी हुई तो आ की मात्रा को लिखा। तो क्या बना बच्चों? ताला। इसी प्रकार यहाँ पर अक्षर और मात्राओं को मिलाकर क्या बना बच्चों? हलवा। और यहाँ पर अक्षर और मात्राओं को मिलाकर के लिखा तो क्या बना बच्चों? बादाम। अब देखते हैं आगे, ये भी करें। अ की मात्रा वाले चार शब्द लिखो जो इस पाठ में ना हो। ये आ की मात्रा है बच्चों, इस मात्रा वाले हमें चार शब्द लिखना है जो हमारे पाठ में नहीं हो। जो हमने अभी पाठ पढ़ा ना बच्चों, उस पाठ में ना हो ऐसे शब्दों को लिखना है। तो हमने लिखा आम, चाचा, तारा, नाना। ये सब, ये चारों शब्द हमारे पाठ में नहीं दिए हुए हैं, इसे हमने लिखा है और ये आ की मात्रा वाले शब्द है।
बच्चों, अब हम ई की मात्रा वाले शब्द का रिवीजन करेंगे। बच्चों, ये जो मात्रा दी हुई है वो ई की मात्रा है। इसे छोटी ई की मात्रा भी कहते हैं। छोटी ई की मात्रा किसी भी अक्षर के पहले लगती है। देखो बच्चों, शनिवार का दिन, शनिवार के न में छोटी ई की मात्रा लगी है और ये न के पहले लगी है। इसी प्रकार दिन के द में भी छोटी की मात्रा लगी है और ये द के पहले लगी है। इस प्रकार बच्चों, छोटी ई की मात्रा किसी भी अक्षर के पहले लगती है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। देखो, पढ़ो और समझो। बच्चों, यहाँ पर जो चित्र दिए हुए हैं उसे हम देखेंगे, पढ़ेंगे, फिर समझेंगे। बच्चों, ये चित्र किसका है? हिरन का। चलिए बच्चों देखते हैं हिरन कैसे लिखते हैं। हाँ, हमें छोटी की मात्रा ही र न, हिरन। ये दूसरा चित्र किसका है बच्चों? किताब का। चलिए बच्चों देखते हैं किताब कैसे लिखते हैं। क, का में छोटी की मात्रा की, त, ता में आ की मात्रा ता, ब, किताब। ये तीसरा चित्र किसका है बच्चों? चिड़िया का। चलिए बच्चों देखते हैं चिड़िया कैसे लिखते हैं। चिड़िया, चिड़िया। अब देखते हैं बच्चों आगे पढ़ो। कीला, सविता, किरण, सितार, तकिया, मालिश, पहिया, कविता, नारियल, किशमिश। पढ़ो और सुनाओ। चलिए बच्चों अब हम पढ़ते हैं। शनिवार का दिन था, राम किताब पढ़ रहा था, गरिमा चित्र बनाकर लाई, हवा आई सर सर सर, चित्र उड़ गया, फर फर फर, फिर चिड़िया उड़कर आई और चित्र उठाकर लाई। बच्चों, अब हम छोटी की मात्रा का अभ्यास करेंगे। मौखिक। मौखिक का अर्थ होता है बच्चों मुंह से बोलकर पढ़ना। तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं। सही उच्चारण करो। सिर, दिन, मिल, किसान, चिड़िया, परिवार। लिखित। लिखित का अर्थ है बच्चों दिए गए प्रश्नों को लिखना। तो चलिए बच्चों पुस्तक में जो प्रश्न दिए हुए हैं उसे हम लिखते हैं। प्रश्न पहला, चित्रों को देखकर उसके सही नाम पर सही निशान लगाओ। बच्चों ये सही का निशान है, इसे हमें चित्रों को देख करके उसे सही, उसके सही नाम पर लगाना है। बच्चों ये चित्र किसका है? चिड़िया का। यहाँ पर तीन नाम दिए हुए हैं। चलिए देखते हैं कौन कौन से नाम दिए हुए हैं। सितार, किताब, चिड़िया। तो बच्चों ये चित्र चिड़िया का है, इसीलिए हमने चिड़िया पर सही का निशान लगाया, उसके सही नाम पर ही हमने सही के निशान को लगाया। अब चलिए बच्चों देखते हैं ये चित्र किसका है? हिरन का है। यहाँ पर भी तीन नाम दिए हुए हैं बच्चों, किला, हिरन, तकिया। ये चित्र हिरन का है, इसलिए हमने हिरन पर सही का निशान लगाया। अब चलिए बच्चों देखते हैं प्रश्न दूसरा। दिए गए चित्रों को उनके नाम से मिलाओ। बच्चों, यहाँ पर चित्र दिए हुए हैं और यहाँ पर उनके नाम दिए हुए हैं। हमें चित्रों को उनके नाम से मिलाना है। ये चित्र किसका है बच्चों? पहिया का। तो हमने उसे किससे मिलाया? पहिया से मिलाया। ये चित्र किसका है बच्चों? तकिया का है। तो हमने उनसे तकिया से मिलाया। इसी प्रकार ये चित्र किसका है बच्चों? सितार का। तो हमने उसे सितार से मिलाया। ये चित्र किसका है बच्चों? किताब का। तो हमने उसे किताब से मिलाया। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न तीसरा, अक्षरों को मिलाकर लिखो। बच्चों, यहाँ पर जो अक्षर और मात्राएँ दी हुई है उसे मिला करके हमें नीचे लिखना है। बच्चों देखो, मैंने यहाँ पर जो मात्राएँ दी हुई है उसे काट दिया है। क्यों काट दिया है? क्योंकि ये पुस्तक में गलत प्रिंट हो गया है, है ना? तो इसीलिए मैंने इसे काट दिया है और सही मात्राओं को लिखा है, पेंसिल से लिखा है। तो आप इस कटे हुए मात्राओं को नहीं पढ़ेंगे, जो मात्राओं को मैंने पेंसिल से लिखा है उसे ही पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पर छोटी की मात्रा दी हुई है तो मैंने छोटी की मात्रा को लिखा, फिर प दिया हुआ है तो प को लिखा, फिर न दिया हुआ है तो न को लिखा। तो क्या बना बच्चों? प में छोटी की मात्रा पी न, पिन। इसी प्रकार देखो बच्चों, यहाँ पे छोटी की मात्रा दी हुई तो छोटी की मात्रा को लिखा, फिर स दिया हुआ है तो स को लिखा, फिर य दिया हो तो य को लिखा, फिर आ की मात्रा दी हुई तो आ की मात्रा को लिखा, फिर र दिया हुआ तो र को लिखा। चलिए बच्चों देखते हैं क्या बना। स, सा में छोटी की मात्रा सी, य, या में आ की मात्रा या, र, सी आर। इसी प्रकार बच्चों यहाँ पर जो अक्षर मात्राएं दी हुई है उसे मिला करके हमने लिखा तो क्या बना? टिकट। बच्चों अब हम बड़ी ई की मात्रा वाले शब्दों का रिवीजन करेंगे। बच्चों ये जो मात्रा दी हुई है वो बड़ी ई की मात्रा है। बच्चों इससे पहले हमने छोटी ई की मात्रा का रिवीजन किया, अब हम बड़ी ई की मात्रा का रिवीजन करेंगे। बच्चों बड़ी ई की मात्रा किसी भी अक्षर के पीछे लगती है। सीता, गीता। देखो बच्चों स में बड़ी ई की मात्रा लगी है, सीता के स में बड़ी ई की मात्रा लगी है, ये स के पीछे लगी है। इसी प्रकार गीता के ग में भी बड़ी ई की मात्रा लगी है और वो ग के पीछे लगी है। इस प्रकार बच्चों बड़ी ई की मात्रा किसी भी अक्षर के पीछे लगती है। चलिए बच्चों अब हम आगे पढ़ते हैं। देखो, पढ़ो और समझो। बच्चों यहाँ पर जो चित्र दिए हुए हैं उसे हम देखेंगे, पढ़ेंगे, फिर समझेंगे। चलिए बच्चों देखते हैं पहला चित्र किसका है? लीची का। चलिए बच्चों देखते हैं लीची कैसे लिखते हैं। ल, ला में बड़ी की मात्रा ली, च, च में बड़ी की मात्रा ची, लीची। चलिए बच्चों देखते हैं ये दूसरा चित्र किसका है? हाथी का। हाथी कैसे लिखते हैं बच्चों? चलो देखते हैं। ह, हा में आ की मात्रा हा, थ, था में बड़ी की मात्रा थी, हाथी। चलिए बच्चों देखते हैं तीसरा चित्र किसका है? बकरी का। चलिए देखते हैं बच्चों बकरी कैसे लिखते हैं। ब, क, र, रा में बड़ी की मात्रा री, बकरी।
चलिए बच्चों, अब हम आगे पढ़ते हैं। पढ़ो। मीता, सीता, चाची, गीता, चाबी, चीता, डाली, माटी, मामी, रीना, मछली, नाशपाती। पढ़ो और सुनाओ। सीता गीता साथ साथ आई, नीली पीली साड़ी भी लाई, फिर हाथी पर सवारी की। अब उनकी दादी बाजार गई, इडली, खीर, रबड़ी और लीची लाई। रानी और मीता घर पर आई, मिलकर फिर दावत उड़ाई। बच्चों, अब हम बड़ी की मात्रा वाले शब्दों का अभ्यास करेंगे। मौखिक। मौखिक का अर्थ होता है मुंह से बोलकर पढ़ना। तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं। सही उच्चारण करो। माली, दादी, तितली, मछली, सवारी। लिखित। लिखित का अर्थ होता है बच्चों लिखना। तो चलिए बच्चों लिखते हैं। प्रश्न पहला, दिए गए चित्रों को उनके नाम से मिलाओ। बच्चों यहाँ पर चित्र दिए हुए और यहाँ पर नाम दिए हुए हैं। इन चित्रों को हमें उनके नाम से मिलाने हैं। चलिए बच्चों देखते हैं पहला चित्र किसका है? पपीता का। तो हमने पपीता से मिलाया। ये दूसरा चित्र किसका है? बकरी का। तो हमने इसे बकरी से मिलाया। ये तीसरा चित्र किसका है बच्चों? हाथी का। तो हमने इसे हाथी से मिलाया। ये चित्र किसका है बच्चों? तितली का। तो हमने इसे तितली से मिलाया। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न दूसरा, उलट पलट कर नए शब्द बनाओ। बच्चों यहाँ पर जो शब्द दिए हुए हैं उसे उलट पलट कर हमें नए शब्द बनाना है। यहाँ पे लिखा है नीना। देखो बच्चों, जो अक्षर पीछे दिया था उसे हमने आगे लिखा और जो आगे दिया था उसे हमने पीछे लिखा। तो नया शब्द क्या बना? नानी। इसी प्रकार हमने इन्हें, इन शब्दों को भी उलट पुलट कर नया शब्द बनाया। तो क्या क्या शब्द बना चलो देखते हैं। राखी से बना खीरा, नीरा से बना रानी और रखी से बना खीर। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न तीसरा, ई या ई की मात्रा लगाकर शब्द पूरे करो। बच्चों ये जो मात्रा है वो छोटी की मात्रा है और ये जो मात्रा है वो बड़ी की मात्रा है। इन मात्राओं को हमें दिए गए खाली स्थान में लगाना है और नए शब्द बनाना है। तो चलिए बच्चों देखते हैं छोटी और ई और बड़ी ई की मात्रा को लगाकर हमने कौन-कौन से नए शब्द बनाए। डाली, हिरन, तकिया, बकरी, सितार, खीर, मछली और चित्र। ओके बच्चों, बच्चों मैंने आपको इसको शॉर्ट में रिवीजन का रिवीजन के रिवीजन करवाया है सारी मात्राओं का, है ना, क्योंकि हमने सारी मात्राओं को डिटेल में पहले पढ़ चुका है। अब हम इसका रिवीजन कर रहे हैं। ओके बच्चों।